खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क।
कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफे के बाद पंजाब के अगले मुख्यमंत्री के रूप में मंथन जारी है। बता दें कि सीएम के तौर पर अंबिका सोनी का नाम सबसे आगे चल रहा था। कांग्रेस हाईकमान भी उनके हाथों में ही पंजाब की कमान सौंपना चाह रहा था, लेकिन अंबिका सोनी ने मुख्यमंत्री बनने से इनकार कर दिया है। बता दें कि अंबिका सोनी करीब 50 सालों से राजनीति में हैं। दरअसल कैप्टन अमरिंदर के इस्तीफे के बाद दो नाम सबसे आगे चल रहे थे। इसमें एक नाम था अंबिका सोनी तो दूसरा नाम था सुनील जाखड़ का। बताया जा रहा है कि सिद्धू खेमे की ओर से सुनील जाखड़ के नाम पर आपत्ति जताई गई, जिसके बाद अंबिका सोनी का मुख्यमंत्री बनना लगभग तय हो गया, लेकिन उन्होंने सीएम पद ठुकरा दिया। ऐसी जानकारी है कि अंबिका सोनी ने कांग्रेस आलाकमान को मुख्यमंत्री बनने से यह कहते हुए इनकार कर दिया है कि राज्य में किसी सिख को ही कमान सौंपी जाए। दरअसल अंबिका सोनी खत्री समाज से हैं। उनका कहना है कि पंजाब में सिख नहीं होगा तो और कौन होगा। अंबिका सोनी ने यह भी कहा कि वो पार्टी के प्रति ईमानदार हैं और हर फैसले का सम्मान करती हैं, लेकिन मुख्यमंत्री पद नहीं संभालना चाहती। कैप्टन अमरिंदर ने भले ही इस्तीफा दे दिया है, लेकिन अभी भी पंजाब कांग्रेस में जारी तनाव कम होता दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में अंबिका सोनी सबसे सटीक नाम थी। माना जाता है कि अंबिका पंजाब में सिद्धू कैंप और कैप्टन के बीच में बैलेंस स्थापित करने में भी कामयाब रहती हैं। Bureau report, AB news. Subscribe करें ABnewsindia के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।